Hello everyone, welcome to definite success Pathshala. मैं आपकी हिंदी एजुकेटर रूपाली वर्मा। भाई आज क्या लेके आए हैं, हम सभी आजकल पढ़ रहे हैं लेखन कार्य। Class 9th हो टेंथ हो, हर हाल में लेखन कार्य ही कर रहे हैं। तो अभी रिसेंटली जो हमने लेखन कार्य का टॉपिक किया वो था स्ववृत्त लेखन, यानी कि बायोडेटा। ये बनाना बहुत ज़रूरी था, आज नहीं तो कल नहीं, कभी ना कभी तो बनाना पड़ेगा ही पड़ेगा, ठीक है ना। तो अभी सीख लीजिए थोड़ा बहुत, बनाना तो है ही है। तो हम लोगों ने सीखा था स्ववृत्त बनाना, जिसमें कुछ चीज़ें जो हैं सिलसिलेवार हैं, आपको सब कुछ मैंने बताया था। अब आप सबसे बड़ा प्रॉब्लम ये आ रहा है कि भाई मैम इसमें जो हम इंफॉर्मेशन फिल करते हैं, सबसे बड़ी बात है कि हम इंफॉर्मेशन जो फिल करते हैं वो किस बेसिस पे करें। उन्होंने तो खाली एक क्वेश्चन दे दिया हमें। अब क्वेश्चन देने के बाद जब हम बायोडाटा बनाना शुरू करते हैं तो अगर हम अपनी इंफॉर्मेशन देते हैं तो हम तो अभी टेंथ ही कर रहे हैं, तो हम आगे की इन्फॉर्मेशन किस बेसिस पे दें और उसमें नाम किसका दें, एड्रेस किसका दें। देखिए एक चीज़ हमेशा दिमाग में सेट करके चलो, क्यों मैं प्रैक्टिस करवा रही हूँ, ठीक है, रीज़न क्यों है भाई, format समझ में आ गया। तो जब आप प्रैक्टिस करोगे लिख लिख के ना, तो आपको इमेजिनेटिव नेम आ गए, सारी चीज़ें, एड्रेस आ गया, फ़ोन नंबर आ गया, ये सारी चीज़ें आप अपने दिमाग से भी बना सकते हो। ज़रूरी नहीं है कि आप अपने ऊपर ही बायोडेटा बनाओ, ठीक है ना। आप किसी का भी नाम ले सकते हो, किसी का भी फादर नेम कर सकते हो, मदर नेम कर सकते हो, डेट ऑफ बर्थ। हाँ, डेट्स की आपको ख़ास तौर से ध्यान रखना होगा, ठीक है। अभी चल रहा है 2024, ठीक है। अब जाहिर सी बात है जो चीज़ें भी आप मेंशन करोगे वो 2024 से पहले पहले हो जानी चाहिए। मान लीजिए अगर आप पोस्ट ग्रेजुएशन भी कर करवा रहे हो, अगर बंदे ने 2024 में अगर पोस्ट ग्रेजुएशन किया है तो उससे दो साल पहले वो ग्रेजुएशन कर चुका है, ठीक है। कब कर चुका दो, अगर आज 2024 में अगर वो एमबीए कर रहा है तो कब करेगा, यानी कि 2022 में वो ग्रेजुएशन कर चुका है। 2022 में अगर उसने ग्रेजुएशन किया है तो 2019 में उसने ट्वेल्थ किया है। 2019 में ट्वेल्थ है तो 2017 में उसका हाई स्कूल है। हम्म 2017 में अगर उसका हाई स्कूल है तो 2001 की उसकी पैदाइश है। समझ में आया? पैदा होने के 16 साल बाद ही वो क्या कर सकता है, टेंथ करेगा। तो ये चीज़ें थोड़ा सा दिमाग में सेट करते हुए चलना, इसीलिए प्रैक्टिस करा रही हूँ, इसीलिए सारी चीज़ें बता रही हूँ, क्योंकि यहाँ पर आपको वो सारी चीज़ें मेंशन करनी है, वो सारी चीज़ें बतानी है जो आपने खुद ने कभी नहीं करी, ठीक है ना। हम्म चलिए अब इसकी प्रैक्टिस, जैसे मैंने कहा कि प्रैक्टिस ज़रूरी है, तो लास्ट अभी हमने स्ववृत्त कराया जिसमें मैंने आपको स्ववृत्त के दो उदाहरण करते हुए सारी चीज़ें समझाई। उसी के साथ मैंने DPP दिया जिसमें आपको मैंने छः क्वेश्चंस दिए, पाँच पाँच मार्क्स के छः क्वेश्चन थे, आपको छः क्वेश्चंस के अकॉर्डिंग आपका बायोडेटा रेडी करना था।
format वही है, इन्फॉर्मेशन आपको फिल करनी थी, सारी चीज़ें सीक्वेंस में सेट करनी थी, क्योंकि अगर आप छः बार प्रैक्टिस कर लेते हो किसी चीज़ की तो जाहिर सी बात है कि वो format तो दिमाग में छप जाएगा ना। इसीलिए मैं करवा रही हूँ, पढ़ो और तुरंत उसकी प्रैक्टिस करो। तो एक बार अगर दिमाग में छप गया तो समझ लो बोर्ड एग्जाम तो आपका ऐसे ही निकल गया, उसके लिए आपको प्रैक्टिस करने की ज़रूरत नहीं पड़ेगी। हम्म, चलिए शुरू करते हैं स्ववृत्त लेखन का हमारा। तो यहाँ पर जो मैंने छः आपको क्वेश्चन दिए थे फाइव फाइव मार्क्स के हैं, ठीक है। पहला आ रहा है, उच्च श्रेणी लिपिक पद के लिए अपना एक आकर्षक स्ववृत्त तैयार कीजिए। लिपिक कौन होता है पता है? टाइपिस्ट, ठीक है, जो टाइप करता है ना। आजकल तो वो टाइपराइटर्स तो चले नहीं, लेकिन कंप्यूटर्स पे तो टाइपिंग का रहता है ना, तो वो टाइपिस्ट के लिए आपको करना है। अब बायोडेटा रेडी करना है। अब बायोडेटा रेडी करने के लिए सबसे पहले कहाँ से शुरू करेंगे? व्यक्तिक परिचय से। व्यक्तिक परिचय का आपको मैंने सीक्वेंस बताया था, अपना नाम, पिता का नाम, माता का नाम, जन्म तिथि, वर्तमान पता, स्थायी पता, टेलीफोन नंबर, दूरभाष नंबर, ईमेल और भाषा का ज्ञान। तो भाषा का ज्ञान अगर नहीं भी दे रहे हो तो कोई इशू नहीं है, कम से कम नौ चीज़ें तो आपको देनी देनी कंपलसरी हैं, और वो भी सेम सीक्वेंस में देनी है, सीक्वेंस को ऊपर नीचे नहीं करना है बिल्कुल भी। हम्म, सबसे पहले नाम आया तथागत मैत्रेय, पिता का नाम सौमित्र विश्वास, माँ का नाम सावित्री विश्वास, ठीक है। तो ये हो गई तीन एक इनिशियल। फिर जन्म तारीख आ जाइए 22 नवंबर उन्नीस सौ छियानबे, 1996। फिर आ जाते हैं वर्तमान पता, ए बयासी अशोक विहार फेज एक दिल्ली, ठीक। स्थायी पता है वही, टेलीफोन नंबर दे दीजिए, मोबाइल नंबर। टेलीफोन नंबर का एक सीक्वेंस होता है कि जिस भी सिटी में हो आप, जिस भी सिटी को मेंशन कर रहे हो उसका कोड आपको पता होना चाहिए, ठीक है। दिल्ली का कोड है ज़ीरो वन वन, बॉम्बे का कोड है ज़ीरो डबल टू। आप जिस भी सिटी को मेंशन कर रहे हो उसका आपको पता होना चाहिए, ठीक है ना। फिर आ जाइए टेलीफोन नंबर। टेलीफोन नंबर पता अपना देने से बचिए, हमेशा अपना एड्रेस या फ़ोन नंबर, ईमेल एड्रेस आपको अपना नहीं देना चाहिए, उसमें तब्दीलियां कर देनी चाहिए, ठीक है। फिर उसके बाद आए हम ईमेल में तथागत बाईस एट द रेट जीमेल। अब याद रखना जो मैंने आपको बताया था, नाम और ईमेल एड्रेस में सिमिलैरिटी होनी चाहिए नेम की। नाम है तथागत, नीचे लिख रहे हैं नरेंद्र मोहन, नहीं, ठीक है। वो चीज़ आपको ध्यान रखनी है, वो आपको ईमेल एड्रेस बनाना है। ईमेल एड्रेस बनाना सीख लीजिए, क्योंकि अभी आप लोग के पास ईमेल लेखन भी है तो उसमें भी आपको ये ईमेल बनाना आएगा ही आएगा। फिर आ जाते हैं शैक्षणिक योग्यता। मैंने आपको साफ तौर से बताया था, शैक्षणिक योग्यता में आपको जो चीज़ मैंडेटरी है वो है आपका इस तरीके से पूरा एक टेबल बनाना और टेंथ क्लास से शुरू करना। तो अब आप यहाँ पर देख रहे हैं टेंथ क्लास, दसवीं कक्षा, राजकीय विद्यालय सीबीएसई, विषय लिखे, किस श्रेणी में पास हुए, किस प्रतिशत में पास हुए। फिर ट्वेल्थ में आ जाइए, बीए ऑनर्स में आ गए, एमबीए में आ गए। तो अब इसमें एक चीज़ जो मैंने नहीं मेंशन करी, ठीक है, जो नहीं मेंशन करी वो था वर्ष। आप चाहो तो कर सकते हो, 1996 में अगर जन्म हुआ है अगर किसी का, तो 16 साल बाद कितना होगा आप मुझे बताओ। चार साल हो गए आपके 2000, ठीक है, फिर 10, 14 और 14 और 2, 14 और 2 और ले लीजिए 16, ठीक है, 2016 में यानी कि उसने 12 किया है, ठीक है, समझ गए। 2016, 14, सॉरी 14, 2014 में वो 12 करेगा, टेंथ करेगा 14 में, 16 में 12 करेगा, फिर उसके बाद बीए ऑनर्स, एमबीए, उस हिसाब से आप इसको निकाल के लेते आइए। चलिए फिर नेक्स्ट आ जाते हैं अन्य संबंधित योग्यताएं। ध्यान दीजिए, योग्यताओं पर आपको खास तौर से ध्यान देना है। कंप्यूटर का अच्छा ज्ञान अभ्यास, आजकल हर किसी को कंप्यूटर इंटरनेट की नॉलेज तो है ही है, ठीक है, आप कोर्स करो ना करो, हर बंदा कंप्यूटर इंटरनेट से अच्छी तरह वाकिफ है, तो उसको मेंशन करने में कहीं कोई प्रॉब्लम नहीं आनी चाहिए। हम्म? भाई ईमेल करना है किसी को, कोई डॉक्यूमेंट्स बनाने हैं, स्कैन करना है, ये सारी चीज़ें बेसिक नॉलेज है और हर एक इंसान को ये अच्छी तरीके से आता है, उसे मेंशन करिए। जापानी भाषा का कार्य ज्ञान है, उपलब्धियां आपकी हैं, अखिल भारतीय लेखन प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार है, यानी कि राइटिंग का आपको बताया गया है। विद्यालय और महाविद्यालय फुटबॉल टीमों के आप कप्तान रहे हैं। फिर आते हैं कार्येतर गतिविधियां, अभिरुचियां, अखबारों का नियमित पाठन है और इंटरनेट सर्फिंग है। अब देखिए इंटरनेट कंप्यूटर के ज्ञान में आपने एक चीज़ और देखी कि इसमें बंदा लिपिक के तौर पर आ रहा है, ठीक है, टाइपराइटिस्ट के तौर पर आ रहा है, तो यानी कि अगर उसे ज्ञान है तो वो टाइपिंग कर लेता है, हुँ? वो भी आप यहाँ पर मेंशन कर सकते हैं कि अगर कोई इसके इससे आपने कोई ट्रेनिंग या डिप्लोमा वगैरह लिया है तो उसको भी। अब आते हैं आप यहाँ पर क्या बता रहे हैं, सम्मानित व्यक्तियों का विवरण जो उम्मीदवार के व्यक्तित्व और उपलब्धियों से परिचित हो। तो यहाँ पर दिया श्री सुरेंद्र कुमार शाह, निदेशक वीके इंटरनेशनल, ठीक है। फिर नेक्स्ट आते हैं श्री सत्यार्थ प्रकाश, अपर सचिव परिवहन विभाग भारत सरकार, यानी कि इन जगहों पर हम लिपिक के तौर पर कार्य कर चुके हैं, आप चाहो तो काम बात कर सकते हो, ठीक है। फिर तिथि, स्थान और हस्ताक्षर। चलिए नेक्स्ट आ जाते हैं, नेक्स्ट क्वेश्चन भी आपका फाइव मार्क्स का है। सहायक अध्यापक पद के लिए अपना एक आकर्षक स्वपत्र तैयार कीजिए। किसके लिए? सहायक अध्यापक के लिए, ठीक है, असिस्टेंट टीचर जिसे हम बोलते हैं।
फिर वही सीक्वेंस बार बार मैंने बोला ना आपको, मैंने प्रैक्टिस के लिए दिया था। नवीन बहल, पिता का नाम पवन बहल, माँ का नाम अनुप्रिया बहल, जन्म तिथि है 30 अक्टूबर 1982, वर्तमान पता ए बानबे पाकेट चार हापुड़ उत्तर प्रदेश, स्थायी पता वही है, टेलीफोन नंबर हमने दे दिया और फिर उसके बाद मोबाइल नंबर दे दिया। देखिए आप यहाँ पर देखो 10 से ज़्यादा मोबाइल नंबर दिए गए हैं, तो कोई दिक्कत नहीं है। पहली चीज़ तो ध्यान रखना, एक्चुअल हमें देना नहीं होता है। हुँ? फिर आते हैं यहाँ पर नवीन बहल है तो उसी तरीके से Naveen thirty at the rate Gmail dot com हमने इस तरीके से बनाया। तो कुछ चीज़ें बेसिक हैं जिन्हें आपको ध्यान रखना होगा। फिर आ जाते हैं वही पूरा शैक्षणिक योग्यता आपको इसी तरीके से बनानी है। हम्म अब इसमें देखिए मैंने क्या चीज़ दी, यहाँ पर ये रहने वाला हापुड़ का है तो इसने जो एजुकेशन करी है वो भी हापुड़ से ही करी है। हम्म देखिए दसवीं कक्षा करी राजकीय विद्यालय हापुड़, बारहवीं राजकीय विद्यालय हापुड़, बीए ऑनर्स किया सत्यवती दिल्ली दिल्ली विश्वविद्यालय से। तो हम लोग तब तक बड़े हो जाते हैं तो बाहर जाकर भी पढ़ाई कर सकते हैं, तो उस तरीके से सब्जेक्ट्स लिख दिए हमने। फिर उसके बाद में आता है प्रथम, प्रथम यानी कि श्रेणी सब फर्स्ट डिवीजन किया तिरसठ, पिचासी, चौरानबे प्रतिशत, इस तरीके से हमने यहाँ पर बताया। अब आ जाते हैं अन्य योग्यताएं। अब सबसे पहली जो आपको यहाँ पर ध्यान रखना है कि आप अन्य योग्यताओं के तौर पर अगर काम कर रहे हो, जैसे मैंने बताया कंप्यूटर तो हर जगह मेंशन कर ही दो, आंख बंद करके मेंशन कर दो। हम्म फिर आ जाते हैं उपलब्धियां। अखिल भारतीय नाट्य प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार, राजीव गांधी स्मारक फुटबॉल प्रतियोगिता में मैन ऑफ द मैच, विद्यालय और महाविद्यालय फुटबॉल टीम का कप्तान रहे हैं। ठीक है, फिर आते हैं कार्येतर, उपन्यास, पत्र पत्रकारिताओं का नियमित पाठन है, इंटरनेट सर्फिंग है, क्रिकेट में अभिरुचि है। ठीक है, फिर आते हैं सम्मानित सम्माननीय व्यक्तियों का आपको देना, चूंकि अभी आप बीए करके निकले हो तो आप वहीं का दे सकते हो। जैसे यहाँ पर दिया है श्री राहुल जैन, निदेशक Birla institute of management Lucknow, Shri Hari Heera diamond, प्रधान अध्यापक डीएवी कॉलेज हापुड़। ठीक है, तो ये उन लोगों के नाम है जहां से आप अभी पढ़कर निकले हैं। ठीक है, अब क्योंकि आपके पास एक्सपीरियंस तो है नहीं, आप अभी अप्लाई कर रहे हो, तो उस कंडीशन में आप जब भी देखो, आप एक्सपीरियंस्ड के तौर पर आप कभी भी जब भी आप बायोडेटा बनाओगे ना, आपके पास सामने एक्सपीरियंस जब भी, जब तक आप अनुभव नहीं लिखोगे तब तक यहाँ पर किसी ऑफिस वगैरह के नहीं, क्योंकि आप चाहे एमबीए करके निकलो, चाहे बीए करके निकलो, कुछ भी करके निकलो, आपको हमेशा वहीं के लोगों के ही नाम मेंशन करने होंगे। हम्म चलिए नेक्स्ट आते बेसिक शिक्षा अधिकारी पद के लिए अपना एक आकर्षक स्ववृत्त तैयार कीजिए, बेसिक शिक्षा अधिकारी के लिए, ठीक है। नाम दिनेश सिंह, इसमें बहुत ज़्यादा कोई रॉकेट साइंस नहीं है, बहुत इजी वे में बनता है। format याद हो गया फिर तो खटाखट सारी इंफॉर्मेशन भर दो, ज़रूर थोड़ी ना कि एक्चुअल इन्फॉर्मेशन भरनी है, है ना। फिर है पिता का नाम रामविलास सिंह, माँ का नाम सावित्री सिंह, जन्म तिथि 17 अगस्त 1970, 1970 की पैदाइश है, ध्यान रखिएगा। सत्ताईस बटा तीन डी ए ब्लॉक शालीमार बाग, ठीक है, स्थायी पता वही है, टेलीफोन नंबर आ जाइए, मोबाइल नंबर आ जाइए, फिर ईमेल। देखिए दिनेश सिंह है तो नीचे ईमेल भी उसी हिसाब से आपका रहेगा। चलिए अब यहाँ पर देखिए 1970 की इसकी पैदाइश है तो 16 साल बाद 86 कितना हुआ 86 में, या ये टेंथ करेगा, ठीक है। ये देखिए 10वीं कक्षा 1996 में राजकीय विद्यालय सहर सहरसा, विष, विषय हो गए, श्रेणी हो गई और प्रतिशत हो गया। फिर दो साल बाद 88 में उसने 12वीं करी, राजकीय विद्यालय सहरसा, विषय हो गए आपके, फिर श्रेणी हो गई और प्रतिशत हो गए। तो इतना तो एक बेसिक चीज़ है। फिर बीएससी किया, ठीक है, गुरु गोविंद सिंह कॉलेज से ऑनर्स किया इतिहास में और प्रथम है, और यहाँ पर क्या है चौरानबे प्रतिशत आपका अंक आएगा। चलिए अब मैंने जैसे बताया कि यहाँ पर कंप्यूटर ज्ञान है आपका, एम एस ऑफिस इंटरनेट, ठीक है ये। फिर आ जाइए उपलब्धियां, राज्य स्तरीय वाद विवाद प्रतियोगिता प्रथम पुरस्कार, अटल स्मारक निबंध प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार, विद्यालय महाविद्यालय क्रिकेट टीमों के कप्तान। हम्म कार्यतर देश भ्रमण का शौक है, इंटरनेट सर्फिंग है, क्रिकेट के अतिरिक्त बैडमिंटन में भी अभिरुचि है। सम्मानित व्यक्ति, अब चूंकि आप अभी पढ़कर ही निकले हैं, हम्म तो उस कंडीशन में देखिए क्या है यहाँ पर, श्री माणिक गोविंद चतुर्वेदी, निदेशक modern institute of management Okhla New Delhi, वो आपने दे दिया। फिर उसके बाद इसके अलावा आपने अगर कहीं काम किया है तो अनुभव मेंशन करके आप वहां पर दे सकते हो, जैसे यहाँ पर दिया है श्री रामनाथ सिंह, निदेशक उच्च शिक्षा विभाग नई दिल्ली। तो अब ये इस व्यक्ति ने अनुभव प्राप्त नहीं किया, तो अब ये किसका दे रहा है, शिक्षा विभाग में ही अधिकारी के तौर पे अगर आप अप्लाई कर रहे हो, वहीं पे कोई बंदा आपको जानता है तो उसका भी आप यहाँ पर क्या दे सकते हैं, रेफरेंस दे सकते हैं, क्योंकि भाई आपका ऑफिस का बंदा ही मुझे अच्छी तरीके से जानता है। ये चीज करते हुए आपने मेंशन कर दिया। तिथि दीजिए, स्थान दीजिए। तो कुछ चीजें आप देख रहे हो ना, क्या चीजें सिमिलर चल रही हैं, किस तरीके से हो रही हैं। नंबर फोर पे देखिए यहाँ पर क्या है, विषय विशेषज्ञ, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट पद के लिए अपना एक आकर्षक स्ववृत्त तैयार कीजिए। अब ध्यान दीजिएगा, सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट आजकल ये एक नया जॉब है और बहुत ही तेजी से वायरल होता है, यानी कि किसी भी सब्जेक्ट पे जिस पे आप एक्सपर्टीज रखते हो, जिस पे आपने ध्यान रखना, अब एक्सपर्टीज रखने के लिए आपकी क्वालिफिकेशन भी उसी तरीके की होनी चाहिए। जैसे यहाँ देख रहे हैं, नाम है राजेश भूषण, पिता का नाम अभिलाष भूषण, माँ का नाम अनन्या भूषण, जन्म हुआ है पंद्रह जनवरी उन्नीस सौ अट्ठानबे, वर्तमान पता सेक्टर छिहत्तर फरीदाबाद हरियाणा, स्थायी पता वही है, वर्तमान यहाँ पर फ़ोन नंबर दे दिया, मोबाइल नंबर दे दिया। अब यहाँ पर राजेश पंद्रह at the rate Gmail dot com, ठीक है। कुछ चीज़ें आपको ध्यान देनी है, बाकी तो आप बहुत आसानी से कर सकते हो। देखो यहाँ पर क्या है, दसवीं कक्षा आपने करी उन्नीस सौ चौदह में, ठीक है। मैंने क्या बताया था, सोलह साल का अंतर होना चाहिए, तो अगर उन्नीस सौ अट्ठानबे में जन्म हुआ है तो सोलह साल बाद कितना हुआ, दो हज़ार चौदह में। तो ये कुछ बेसिक चीज़ें हैं जिनको आपको ख़ास तौर से ध्यान रखना है। विद्यालय, राजकीय विद्यालय सीबीएसई प्रथम श्रेणी में तिरानवे प्रतिशत, तो इसमें विषय हमने मेंशन नहीं किया, आप चाहे तो विषय कर सकते हो। बारहवीं दो हज़ार सोलह में आपने यहाँ पर दिया, फिर बीटेक किया दो हज़ार सत्रह से इक्कीस के बीच में, बायोटेक इंजीनियरिंग है आपके यहाँ पर लखनऊ से किया है, अमेठी एकेटी लिखा हुआ है, लेकिन एक्चुअली तो वहाँ पर अमेठी यूनिवर्सिटी है। फिर उसके बाद आते हैं एमबीए दो हज़ार तेईस में इन्होंने किया है आदर्श इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट। तो जैसे मैंने बताया कि आपको बैक में पीछे का चलते हुए करना है, तो यहाँ पर देखिए बिल्कुल सटीक तरीके से चीज़ें आई हैं। हम्म? कंप्यूटर ज्ञान है, MS Office, Word, Excel, PowerPoint तथा इंटरनेट। अब चूंकि सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट में है तो आपको बेसिक कंप्यूटर नॉलेज नहीं होनी चाहिए, कंप्यूटर नॉलेज में थोड़ा आप एक्स्ट्रा करो। तो यहाँ पर देखिए हमने एक्सेल, पावर पॉइंट और इंटरनेट दे दिया। फ्रेंच भाषा का कार्य ज्ञान है, अखिल भारतीय वाद विवाद प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार है, राजीव गांधी स्मारक निबंध प्रतियोगिता में प्रथम पुरस्कार है। अब आते हैं कार्येतर गतिविधि और अभिरुचि। उद्योग व्यापार संबंधी पत्रिकाओं और अखबारों का नियमित पाठन है, देश भ्रमण है, इंटरनेट सर्फिंग है। देखिए सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट होने के लिए आपको सिर्फ पढ़ाई से संबंधित ही नहीं, आसपास उससे संबंधित जो चीज़ें घटित हो रही हैं उनको भी पता होना चाहिए। तो इसका मतलब है जब आप यहाँ पर दे रहे हो कि जब आप पत्र पत्रिकाओं और अखबारों का नियमित पाठन करते हो तो यानी कि आप करंट अफेयर से अच्छी तरह वाकिफ हैं, है ना। तो ये चीज़ें जो मैंने बोला ना कि जो आप शौक लिखते हैं, जो आ, मतलब आपकी हॉबीज़ हैं, अभिरुचियां हैं, जब आप इनको मेंशन करते हो तो ये सारी चीज़ें कहीं ना कहीं आपके बायोडाटा में एक एलिमेंट्स के काम करती हैं। तो ये वही काम है यहाँ पर जो इनके द्वारा किया जा रहा है। अब देखिए सम्मानित व्यक्तियों में आपने दिया श्री यशवंत राय निदेशक आदर्श इंस्टीट्यूट ऑफ मैनेजमेंट नई दिल्ली, नंद किशोर झा निदेशक marketing BK group of management New Delhi. हम्म तो जहां से भी आप लास्ट पास आउट हो या उससे पहले आप जहां कर रहे थे उनके आप नाम दीजिए। नंबर फाइव है क्लर्क के पद पर आवेदन के लिए स्ववृत्त तैयार करें। तो आपने देखा अभी तक मैंने आपको चार से छः, दो आपको मैंने डिटेल में कराए थे, डिटेल एक्सप्लेनेशन में चार अभी तक करा दिए। आपने देखा कि इसमें कोई ऐसी चीज़ थी जो फेरबदल थी? नहीं।
देखा? नहीं देखा ना? तो यही चीज़ें आपको मैं दिखाने और बताने की कोशिश कर रही हूँ कि स्ववृत्त में इतना कोई रॉकेट साइंस नहीं होता, बहुत इजी होता है, बनिस्पत और लेखन से ज़्यादा आसान होता है। मुझे तो लगता है ईमेल और स्ववृत्त सबसे ज़्यादा आसान है। आप बाकी और ऑप्ट करो, उससे अच्छा है कि इसको कर लो, फटाफट काम हो जाता है। हम्म देखिए, चलिए अब क्लर्क के पद के लिए आवेदन है, तो इसमें भी कुछ ज़्यादा हमें एक्स्ट्रा एलिमेंट कुछ करना ही नहीं है। ध्यान दीजिए, नाम है गीतांजलि शर्मा, पिता का नाम कृष्णलाल शर्मा, माता का नाम मीना शर्मा। चलिए अब आते हैं, जन्मतिथि 15 अगस्त 1990, वर्तमान पता दो सौ छप्पन बटा सोलह गोपालगंज भोपाल मध्य प्रदेश। फिर आते हैं दूरभाष हमने दे दिया, मोबाइल दे दिया, email Geeta at the rate sorry underscore आपका Sharma at the rate Gmail dot com. अब इन्होंने देखिए क्या किया है, दसवीं कक्षा 2005 में करी, राजकीय विद्यालय सीबीएसई से विषय दिए और इधर प्रतिशत दिया। अब प्रतिशत पैंसठ परसेंट है, प्रथम रहेगा, उनहत्तर परसेंट है, ये भी प्रथम है, सतहत्तर परसेंट ये भी प्रथम ही श्रेणी है। बारहवीं 2007 में डिप्लोमा इन्होंने किया है 2009 में आईटीआई से हिंदी शॉर्ट हैंड का, ठीक है। चूंकि ये क्लर्क के लिए अप्लाई कर रहे हैं तो शॉर्ट हैंड आनी ज़रूरी होती है, क्लर्क डिक्टेशन लेता है ना तो शॉर्ट हैंड लिखनी पड़ती है। अन्य संबंधित योग्यता है, कंप्यूटर में एक वर्ष का डिप्लोमा है, हिंदी अंग्रेजी भाषा की जानकारी है, हिंदी टाइप गति 30 शब्द प्रति मिनट है, अंग्रेजी टाइप गति 40 शब्द प्रति मिनट है, ठीक है। चूंकि शॉर्ट हैंड में है तो टाइपिंग भी करनी पड़ेगी, करनी पड़ेगी ना वो चीज़ें। उपलब्धियां, मेरे हाथ का हुनर प्रतियोगिता में राज्य स्तर पर प्रथम पुरस्कार प्राप्त किया है। कार्येतर गतिविधियां हैं आपकी, उद्योग व्यापार संबंधी पत्रिकाओं अखबारों का नियमित पाठन है, देश भ्रमण है, इंटरनेट सर्फिंग है। अब चूंकि ये अभी पढ़कर निकली हैं तो इन्होंने अपने जो जानने वाले हैं इनका रेफरेंस नहीं दिया, आप चाहो तो वैसे लिखना ज़रूरी है, सम्मानित व्यक्तियों का रेफरेंस देना बहुत ज़रूरी होता है। चलिए अब हम आ गए लास्ट, फिर से क्लर्क के पद के लिए ही आवेदन मैंने दिया था, ठीक है, कुछ ज़्यादा नहीं करना था, बार बार मैं कह रही हूँ। चलिए, नाम है जगदीश लाल, पिता का नाम प्रेमलाल, माता कृष्णा, जन्मतिथि 30 जुलाई उन्नीस सौ चौरानबे, वर्तमान पता आप दे सकते हैं 525 ए गली नंबर 9 गीता कॉलोनी दिल्ली। दूरभाष है, मोबाइल नंबर है और ईमेल है, ठीक है। जो आपका मेन है उन सारी चीज़ों को मेंशन कीजिए। फिर आ जाइए शैक्षणिक योग्यता पर, ठीक है।
दसवीं कक्षा करी 2008 में, जहां पर विद्यालय मेंशन किया, विषय किया और उनहत्तर परसेंट आपके आए। फिर बारहवीं किया, फिर स्नातक किया यानी कि ग्रेजुएशन किया, फिर बीएड किया दो साल में, और उसके बाद दो साल ही लगे आपको पोस्ट ग्रेजुएशन परास्नातक करने में। तो इन्होंने देखिए हिंदी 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 में जो है किया है। ये हिंदी उनका कॉमन रहा है, तो जो आपका सब्जेक्ट मैटर एक्सपर्ट है उसके लिए भी आप यहाँ दे सकते हो। जैसे जो सब्जेक्ट टेंथ ट्वेल्थ उसके बाद सारी चीज़ें अगर उसमें आई हैं तो बच उस बंदे ने वो सब्जेक्ट ज़्यादा अच्छे से पढ़ा हुआ है, ठीक है। अब आ जाते हैं कंप्यूटर का एक वर्ष का डिप्लोमा है, मैकेनिकल मैकेनिकल इंजीनियरिंग में छः वर्ष छः माह का डिप्लोमा है। हिंदी, अंग्रेजी, जर्मन, स्पेनिश भाषा की जानकारी है। योगा के क्षेत्र में छः माह का प्रशिक्षण प्राप्त किया है। उपलब्धियां हैं, विद्यालय स्तर पर एनसीसी में उच्च प्रशिक्षण है। भारत को जानो प्रतियोगिता में राज्य स्तर पर द्वितीय पुरस्कार है। गणतंत्र दिवस परेड में भाग लेने का पुरस्कार प्राप्त है। कार्येतर गतिविधियां देखिए, योगाभ्यास, क्रिकेट, शास्त्रीय संगीत, गायन वादन में विशेष रुचि है। सांस्कृतिक कार्यक्रम का आयोजन करने का अनुभव तथा रुचि है। आधुनिक तकनीकों का प्रयोग सीखना तथा समाज के लिए उपयोगी बनाना है, ठीक है। तो देखा, ये रहा तिथि, स्थान, हस्ताक्षर। तो ज़्यादा वक्त नहीं लगना, हमें चीज़ें समझने में टाइम लगता है और एक बार अगर समझ में आ जाए तो करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगता। हमने किस तरीके से सारी चीज़ें करी थी तो थोड़ा समय लगा था, लेकिन देखिए आंसर करने में बिल्कुल भी समय नहीं लगा। हुँ? तो जब आपने किया होगा तो आई होप जब आपको अच्छी तरीके से पता है तो उसे करने में ज़्यादा समय नहीं लगेगा। इसी तरह प्रैक्टिस करते रहिए। अब हम मिलेंगे अपने नए रचनात्मक लेखन के साथ में, जहां पर हम देखने वाले हैं फिर से एक नया टॉपिक, क्योंकि भाई लेखन तो बहुत सारा आ रहा है ना, पढ़ना ज़रूरी है, ठीक है। चलिए मिलते हैं अगली बार। Thank you for watching, bye bye.